दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार के सरकारी अस्पतालों में अब नहीं दिखेगी खराब पड़ी एम्बुलेंस, टूटी कुर्सियां और पुराने उपकरण हटेंगे। जी हां, बिहार के सभी सरकारी अस्पतालों से कबाड़ को हटाया जाएगा। खराब पड़ी एम्बुलेंस व बेड, टूटी फूटी कुर्सियां, पुराने उपकरण व इस तरह के अन्य कबाड़ को अस्पताल परिसर से हटाया जाएगा। इनको हटाने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने भारत सरकार के उद्यम एमएसटीसी लिमिटेड के साथ समझौता पत्र पर हस्ताक्षर किया है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने बताया कि स्वास्थ्य विभाग मरीजों को बेहतर चिकित्सा सुविधा देने के साथ साथ अस्पताल परिसर की भी सूरत बदलने की दिशा में काम कर रहा है। अगली बड़ी खबर, बिहार म्यूजियम की सबसे बड़ी गैलरी सितंबर में दर्शकों के लिए खुल जाएगी। जी हां, बिहार म्यूजियम की सबसे बड़ी गैलरी ए सितंबर तक दर्शकों के दीदार के लिए खुल जाएगी। दर्शक इस गैलरी में गुप्त काल से पहले और उसके बाद के इतिहास के साथ जैनिज्म, बुद्धिज्म और मौर्य तक के इतिहास से रूबरू हो सकेंगे। इसमें कुल बासठ प्रदर्शन होंगे, जिसमें 22 प्रदर्शन लग चुके हैं। 40 प्रदर्शन अगस्त तक लगकर सितंबर में गैलरी दर्शकों के लिए खुल जाएगी। दर्शकों के लिए गैलरी में सबसे अधिक आकर्षण जहानाबाद की बराबर गुफाएं, तोरण द्वार, राजगीर की साइक्लोपियन दीवार, कलिंग युद्ध, पावापुरी जल मंदिर खास होगा। बड़ी खबर, उत्तर और दक्षिण बिहार के बीच सफर होगा आसान। राज्य में गंगा नदी पर हर 40 किलोमीटर में होगा एक पुल। जी हाँ, बिहार में गंगा नदी पर प्रत्येक 40 किलोमीटर में एक पुल बनाने की योजना पर काम हो रहा है। 2025 तक यह योजना धरातल पर दिखने लगेगी। इससे उत्तर और दक्षिण बिहार आने जाने वालों को आवागमन में सुविधा होगी, उन्हें कम समय में कम दूरी तय करनी होगी। 2025 तक राज्य की गंगा नदी पर नए और पुराने मिलाकर कुल बासठ लेन के 19 पुल हो जाएंगे। बड़ी खबर, पटना में केवल इलेक्ट्रिक और सीएनजी सिटी बसों का होगा परिचालन। राजधानी में शोर और प्रदूषण मुक्त सफर की तैयारी। जी हाँ, इकतीस मार्च 2022 तक बीएसआरटीसी के काफिले से डीजल चलित सिटी बसें पूरी तरह से बाहर हो जाएगी और शहर में केवल इलेक्ट्रिक और सीएनजी सिटी बसें चलेगी। यह निर्णय शहर में प्रदूषण पर रोकथाम के लिए लिया गया है और इससे राजधानी वासियों को शोर और प्रदूषण मुक्त सफर का आनंद मिलेगा। बड़ी खबर, बिहार में एक लाख से अधिक नर्सरी क्लास शुरू करने की तैयारी, आईसीडीएस से जुड़ेगा शिक्षा विभाग। जी हां, नई शिक्षा नीति के क्रियान्वयन के तहत बिहार के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों को नर्सरी क्लास के तौर पर बदलने की कवायद शुरू हो गई है। शिक्षा विभाग ने पहल करते हुए सबसे पहले विद्यालय परिसर में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों का डाटा संग्रह करने और उनमें नामांकित बच्चों के बारे में डाटा यू डाइस के तहत संग्रह करने का आदेश सभी जिलों को दे दिया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने बताया कि राज्य के एक लाख से ज़्यादा आंगनबाड़ी केंद्रों को नर्सरी क्लास के रूप में विकसित किया जाएगा। इसके लिए आंगनबाड़ी केंद्रों के सभी रिकॉर्ड यू डाइस पर संग्रहित करने का निर्देश दिया गया है। मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत अक्टूबर तक सरकार खरीदेगी 800 एंबुलेंस। सीएम बोले, साल के अंत तक हर प्रखंड में दो लाभुकों को मिलेगी एंबुलेंस। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि इस साल के अंत तक सभी प्रखंडों में दो दो लाभुकों को एंबुलेंस दे दिए जाएँगे। पहले चरण में इस योजना के तहत 350 एंबुलेंस लाभुकों को सौंपा गया है। अक्टूबर तक 800 एंबुलेंस खरीदी जाएगी। इस साल के अंत तक सभी प्रखंड में दो दो लाभुकों को एंबुलेंस देने के निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त कर लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के अंतर्गत सभी ब्लॉक में दो लाभुकों को एंबुलेंस के क्रय पर अधिकतम दो लाख रुपये अनुदान दिया जा रहा है। बड़ी खबर, बिहार में फिर से मानसून सक्रिय, आज से चार दिनों तक झमाझम बारिश के आसार। जी हां, हवाओं के बदले रुख और वायुमंडलीय दाब में आई कमी के कारण बिहार में एक बार फिर से मानसून के सक्रिय होने के आसार बन गए हैं। मौसम विभाग ने अगले चार दिन तक कहीं हल्की तो कहीं झमाझम बारिश होने की संभावना जाहिर की है। साथ ही साथ कुछ जिलों में आकाशीय बिजली गिरने की भी संभावना जताई गई है। बड़ी खबर, बिहार के इस अस्पताल में अब रोबोट करेंगे ब्रेन ट्यूमर व रीढ़ का ऑपरेशन, मरीज को बेहोश करने की भी नहीं होगी जरूरत। जी हां, एम्स पटना में अब रोबोटिक विधि व थ्री तकनीक से ब्रेन ट्यूमर का ऑपरेशन हो सकेगा। इसमें मरीजों को ना तो बड़ा चीरा लगेगा और न ही ज्यादा दर्द होगा। सर्जरी के बाद मरीज एक सप्ताह के भीतर डिस्चार्ज भी हो सकेंगे। यह सब संभव हुआ है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एवं रोबोटिक तकनीक से संचालित ऑपरेटिंग माइक्रोस्कोप तकनीक से। शनिवार को एम्स के न्यूरो सर्जरी विभाग में इस मशीन का शुभारंभ हुआ है। विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर विकास झा ने बताया कि बिहार में पहली बार किसी भी संस्थान में इस तरह के आधुनिक उपकरण न्यूरो सर्जरी के लिए लगे हैं। इस तकनीक से ब्रेन ट्यूमर, ब्रेन हमरेज आदि के मरीजों का ऑपरेशन करने में आसानी होगी। कई ऑपरेशन में बेहोश करने की भी जरूरत नहीं होगी। बड़ी खबर, बिहार के मंत्री मुकेश सहनी को यूपी पुलिस ने वाराणसी एयरपोर्ट से ही लौटा दिया, भेज दिया गया कोलकाता। जी हां, बिहार के पशु एवं मत्स्य संसाधन मंत्री मुकेश सहनी की यूपी सरकार ने भारी बेइज्जती कर दी है। यूपी की योगी सरकार की पुलिस ने वाराणसी एयरपोर्ट से बाहर तक नहीं निकलने दिया, प्रेस कॉन्फ्रेंस तक नहीं करने दिया। इतना ही नहीं, घंटों नजरबंद करके रखा गया। साथ ही कुछ देर बाद उन्हें स्टेट प्लेन से कोलकाता भेज दिया गया। वहीं वाराणसी में घटना का विरोध करने वाले उनके समर्थकों को पुलिस ने जमकर धो दिया। दरअसल यूपी की सियासत में मंत्री मुकेश सहनी को लेकर तीन चार दिनों से हलचल मची हुई थी। वीआईपी पार्टी की ओर से वाराणसी में पूर्व सांसद फूलन देवी का शहादत दिवस पर कार्यक्रम का आयोजन होना था, जिसे अब रोक दिया गया है।
बड़ी खबर, बिहार पंचायत चुनाव के लिए पहली बार शुरू हुआ कंट्रोल रूम, कोविड गाइडलाइन का सख्ती से होगा पालन। जी हां, कोरोना महामारी की स्थिति सामान्य होने के बाद एक बार फिर से राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा पंचायत चुनाव की तैयारी तेज कर दी गई है। आगामी पंचायत चुनाव में आयोग कई तरह की नई तकनीक का प्रयोग पहली बार कर रहा है। राज्य में होने वाले पंचायत चुनाव से जुड़ी शिकायतें और सुझाव को गंभीरता से निर्वाचन आयोग ले रहा है। इस बार के पंचायत चुनाव में लोकसभा और विधानसभा चुनाव की तर्ज पर लोगों की शिकायत का निष्पादन किया जा रहा है। पहली बार राजधानी पटना स्थित राज्य निर्वाचन आयोग के दफ्तर में कॉल सेंटर और सोशल मीडिया सेंटर बनाया गया है। रोजाना सैकड़ों की संख्या में आ रही शिकायतों का निष्पादन आयोग द्वारा किया जा रहा है। बड़ी खबर, बिहार विधानमंडल का मानसून सत्र आज से शुरू, सात विधेयक पेश होंगे। इनमें तीन नए, तीन संशोधन से संबंध, राजकीय विधेयक व अन्य कार्यों के लिए दो दिन आरक्षित। जी हाँ, विधानमंडल के मानसून सत्र में सात विधेयक पेश होंगे। राज्य सरकार ने इसकी तैयारी कर ली है। इनमें तीन नए विधेयक पेश होंगे, जबकि तीन विधेयकों में संशोधन का प्रस्ताव है। इन विधेयकों में बिहार पंचायती राज संशोधन विधेयक 2021, बिहार खेल विश्वविद्यालय विधेयक 2021, आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय विधेयक 2021, बिहार राज्य कोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन विधेयक, बिहार अभियंत्रण विश्वविद्यालय विधेयक 2021, बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय विधेयक 2021 और बिहार माल एवं सेवा कर विधेयक 2021 शामिल है। विधानसभा में इसके लिए 27 व 28 जुलाई की तिथि निश्चित की गई है। पाँच दिनों के लिए सत्र में राजकीय विधेयक व अन्य राजकीय कार्यों के लिए दो दिन आरक्षित रखे गए हैं। 26 जुलाई यानी आज वित्तीय वर्ष 2021-22 का प्रथम अनुपूरक पेश होगा, जबकि 29 जुलाई को इस पर वाद विवाद मतदान होगा। इसके बाद विनियोग विधेयक पेश होगा। सत्र के अंतिम दिन 30 जुलाई को सदन में गैर सरकारी संकल्प पेश होंगे। पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी का बड़ा बयान, कहा बिहार में अकेले सरकार बनाने की ताकत रखती है बीजेपी। जी हां, बिहार में बीजेपी अकेले सरकार बनाने की ताकत रखती है। यह बड़ा बयान सूबे के पंचायती राज मंत्री व बीजेपी के वरीय नेता सम्राट चौधरी ने कल रविवार को दिया है। यह बयान तब आया है जब एनडीए में शामिल वीआईपी पार्टी के मुखिया व मंत्री मुकेश सहनी को यूपी पुलिस ने घंटों नजरबंद रखा, जबकि बीजेपी और जेडीयू में पहले से ही खींचतान जारी है। दरअसल वैशाली जिले के हाजीपुर में कल बीजेपी जिला कार्य समिति की बैठक हुई। इसमें पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी भी शामिल हुए। बैठक में शिरकत करते हुए उन्होंने कहा कि हमें पार्टी नेतृत्व को यह बताने की जरूरत है कि 2024 के लोकसभा और 2025 के बिहार विधानसभा चुनाव में बिहार में बीजेपी अकेले सरकार बनाने की ताकत रखती है।
बड़ी खबर, विधायकों की पिटाई पर सरकार से माफी मांगने की मांग करेगा विपक्ष। जी हां, महागठबंधन में शामिल घटक दलों के नेताओं की बैठक रविवार शाम नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की अगुवाई में हुई। पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के दस सर्कुलर रोड स्थित आवास पर हुई इस बैठक में सोमवार से शुरू हो रहे विधानमंडल के मानसून सत्र में विपक्ष की रणनीति पर चर्चा हुई। तेजस्वी यादव ने कहा कि पूरे घटनाक्रम की सीडी विधानसभा अध्यक्ष को सौंपे जाने के बाद भी दोषियों पर कार्रवाई न होना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। इस मामले में सरकार को स्थिति स्पष्ट करनी होगी। बैठक में विधानसभा परिसर में विधायकों के साथ मारपीट का प्रकरण छाया रहा है। तय हुआ कि इस मामले में पहले सरकार माफी मांगे और दोषी अधिकारियों को दंडित किया जाए। ऐसा न होने पर विरोध जारी रहेगा। सोमवार को फिर आगे की रणनीति तय की जाएगी। बिहार में बिजली उपभोक्ताओं का कटेगा कनेक्शन, घर घर कार्रवाई करेगा विभाग। जी हां, बिहार में बिजली विभाग ने उपभोक्ताओं पर कार्रवाई करने के लिए कमर कस ली है। इससे पहले विभाग ने इन उपभोक्ताओं की लिस्ट भी तैयार कर ली है। लिस्ट के हिसाब से टीम उपभोक्ताओं के घर घर जाकर कार्रवाई करेगी। दरअसल बिजली बिल भुगतान नहीं करने वालों के खिलाफ कंपनी विशेष अभियान चलाएगी। इसके लिए राज्य भर में एक विशेष टीम गठित की गई है। प्रमंडलवार गठित इस टीम के सदस्य बकायदारों के घर जा जाकर बिजली बिल भुगतान करने का अनुरोध करेगी। इसके बावजूद अगर लोगों ने बिल जमा नहीं किए तो कनेक्शन काटने के साथ ही अन्य कार्रवाई की जाएगी। और हम की बड़ी खबर, आईपीएल के बचे हुए 31 मैच का शेड्यूल हुआ जारी। फेज टू का पहला मैच चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के बीच दुबई, अबू धाबी और शारजाह में खेले जाएंगे मुकाबला। जी हां, बीसीसीआई ने आईपीएल फेज टू के शेड्यूल की घोषणा कर दी है। आईपीएल 2021 के बाकी बचे हुए 31 मैच 19 सितंबर से संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई में खेले जाएंगे। फेज टू का पहला मैच 19 सितंबर को मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग के बीच खेला जाएगा। 27 दिन के सभी 31 मैच खेले जाएंगे। इसमें से दुबई में तेरह, शारजाह में दस और अबू धाबी में आठ मुकाबले होंगे। इस दौरान सात डबल हेडर्स भी होंगे। समय की बात करें तो पहला मैच भारतीय समय अनुसार दोपहर साढ़े तीन बजे और डबल हेडर में दूसरा मैच शाम साढ़े सात बजे से खेला जाएगा। लीग स्टेज का आखिरी मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और दिल्ली कैपिटल के बीच 8 अक्टूबर को होगा। वहीं नॉकआउट राउंड की शुरुआत 10 अक्टूबर से होगी। 10 अक्टूबर को क्वालिफायर वन, ग्यारह अक्टूबर को एलिमिनेटर और 13 अक्टूबर को क्वालिफायर टू के मैच होंगे। फाइनल 15 अक्टूबर को दुबई में खेला जाएगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में जातीय आधार पर जनगणना होनी चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।